पिछले वीडियो में हमने ये जाना कि सजीव जीने के लिए अपने आसपास की परिस्थितियों के साथ तालमेल बना लेते हैं, इसे ही अनुकूलन कहते हैं। अब हम कुछ वनस्पति और प्राणियों के अनुकूलन के बारे में अध्ययन करेंगे। बच्चों, जरा सोचिए, क्या नीचे दी हुई घटना घटी तो क्या होगा? सोचो, क्या पानी के बिना मछली जिंदा रह सकती है? क्या गुलाब का पौधा कभी तालाब या किसी झरने में उग सकता है? क्या तोता या चिड़िया पानी में बतख की तरह तैर सकते हैं? चलिए अब इन सब बातों को हम एक-एक करके देखते हैं। यदि मछली अधिक समय तक पानी से बाहर रही तो वह मर जाएगी। गुलाब का पौधा कभी भी पानी में नहीं उग सकता क्योंकि उसे बढ़ने के लिए मिट्टी की ज़रूरत होती है। तोता या चिड़िया जैसे पक्षी बतख की तरह पानी में तैर नहीं सकते। ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि ये सारे जीव उनके सामान्य वातावरण से दूर हैं। ये सजीव नए वातावरण के अनुसार अपने आप को ढाल नहीं पाए हैं। चलिए अब हम पानी में किस प्रकार के सजीव रहते हैं ये देखते हैं। अगर आप अपने घर या पाठशाला के आसपास किसी जलाशय को भेड़ दें तो आप पानी में लिली, कमल के फूल, जलपर्णी जैसे वनस्पतियों को देखेंगे। विभिन्न प्रकार की मछलियाँ, घोंघा, टैडपोल अर्थात मेंढक का डिंभकीट, बतख जैसे जलचर भी आप पानी में देख सकेंगे। क्या आपने कभी इस बात का विचार किया है कि इन जीवों का पानी में रहना किस प्रकार संभव हो पाया होगा? पानी में रहने के लिए इन प्राणियों के पास कुछ विशेष अवयव होते हैं कि जो उन्हें पानी में वास्तव्य करने के लिए मदद करते हैं। अब हम कुछ जलीय वनस्पति जैसे कमल, जलपर्णी, हाइड्रिला आदि के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। बच्चों, आपको मालूम होगा कि कमल जैसी वनस्पतियां पानी पर तैरती हैं और हाइड्रिला जैसी वनस्पतियां पानी के तले अर्थात जलमग्न होती हैं। हम देखेंगे कि पानी में रहने के लिए किस प्रकार का अनुकूलन आवश्यक है। मुख्यतः जलीय वनस्पतियों के पत्तों पर, उनकी टहनियों पर मोम की परत लगी होती है और इन वनस्पतियों के डंठल उनमें हवा के लिए खाली जगह होने के कारण वे स्पंज जैसे दिखते हैं। डंठल के द्वारा हवा को इस प्रकार जमा करने का तरीका उन वनस्पतियों को पानी पर तैरने के लिए मदद करता है।
बच्चों, एक और बात, हम कभी बड़ी वनस्पतियों को पानी में विकसित होता नहीं देख सकते। ये वनस्पतियां छोटे आकार वाली होती हैं और इनके पत्ते रिबन जैसे होते हैं और टहनियां अत्यंत लचीली होती हैं। इसी कारण वे पानी के बहाव का सामना कर पाती हैं। बच्चों, क्या आप कुछ जलचर प्राणियों के नाम बताएंगे? मछली, मेंढक, तारा मछली, ऑक्टोपस, बतख, ऐसे अनेक। ये सब जलचर तो मीठे पानी में अथवा समुद्र के खारे पानी में रहते हैं। चलिए अब हम इन जलचर प्राणियों की खास विशेषताओं के बारे में जानते हैं, जिनकी मदद से वे पानी में रह सकते हैं। अनेक मछलियों के शरीर का आकार जहाज जैसा होता है, जिसकी मदद से वे गति से तैर सकती हैं। मछलियों के शरीर पर शल्क होते हैं ताकि अतिरिक्त पानी उनके शरीर में न जा पाए। लेकिन बच्चों, मेंढक के शरीर पर शल्क नहीं होते हैं। मेंढक जब पानी में होता है तब वह अपनी चमड़ी से श्वसन करता है। मछली को श्वसन करने के लिए गलमुच्छे होते हैं। मछलियों में तैरने के लिए मीन पंख होते हैं। मछलियों की पूंछ मोटर के स्टीयरिंग का काम करती है। पूंछ और पंख की मदद से मछली दिशा बदल सकती है। बच्चों, बतख ये पक्षी है, लेकिन वह तैर सकता है। बतख भले ही पानी में हो, लेकिन उसका शरीर गीला नहीं होता। बतख के शरीर पर एक तेल जैसा पदार्थ होता है, जिसके कारण उसके शरीर से पानी दूर जाता है। इसके अलावा बतख के पांव की उंगलियां भी झल्लीदार होती हैं, जो उसे तैरने के लिए मदद करती हैं। बच्चों, इस वीडियो द्वारा हमने जाना कि किस प्रकार पानी में रहने वाले पौधे और प्राणी अपने परिवेश के अनुसार अनुकूलन करते हैं। सारांश, पानी में जीने के लिए जो आवश्यक अनुकूलता होती है उसे जलीय अनुकूलता कहते हैं। लचीला शरीर, उन वनस्पतियों के पत्तों पर रहने वाला तेलीय पदार्थ, जहाज जैसे शुंडाकार शरीर, झिल्लीदार पंजे वाले प्राणी आदि जलीय अनुकूलन के उदाहरण हैं।